टीवी सीरियल ये रिश्ता क्या कहलाता है में इन दिनों हाई वोल्टेज ड्रामा चल रहा है। दादी शाह के केस की वजह से अभीरा और अरमान एक बार फिर दूर हो रहे हैं। दोनों के बीच गलतफहमी बढ़ती जा रही है। हाल ही में दिखाया गया था कि अरमान अभीरा पर आग बबूला हो जाता है और उन पर चोर का टैग लगा देता है, लेकिन ये ड्रामा यही शांत नहीं होगा। शो में आगे ढेर सारे ट्विस्ट आएंगे, इस वजह से अभीरा और अरमान के बीच खाई और भी चौड़ी हो जाएगी। आइए आपको बिना देर किए शो में आने वाले आठ ट्विस्ट के बारे में बताते हैं, जिससे सीरियल की टीआरपी हंगामा खड़ा कर सकती है। अभीरा पर चोरी का आरोप लगाएगा अरमान। टीवी सीरियल ये रिश्ता क्या कहलाता है में नया धमाका होगा। शो में अरमान अभीरा पर एक बार फिर चोरी का आरोप लगाएगा। ये सब अरमान पूरे परिवार के सामने करेगा और अभीरा की भर भर कर बेइज्जती करेगा। अभीरा की वजह से तड़पेगा अरमान। शो में देखने के लिए मिलेगा कि अभीरा पर आरोप लगाने के बाद अरमान अपने कमरे में चला जाएगा और वहां पर अपना गुस्सा निकालेगा। वह जोर जोर से चिल्लाएगा और बोलेगा, अभीरा क्या चीज़ हो तुम। बता दें कि अरमान को लगता है कि अभीरा ने उसके परिवार की इज्जत खराब करने की कोशिश की है। रातों रात घर छोड़ेगी अभीरा। शो का नया प्रोमो सामने आया है, जिसमें अभीरा अरमान की बातें सुनकर पोद्दार हाउस में रह नहीं पाती और रातों रात घर से बाहर निकल जाती है। हालांकि रूही अभीरा को देख लेती है और उसे रोकने की कोशिश करती है, लेकिन वह अभीरा को रोक नहीं पाती। दादी सा पर हमला होगा। शो में दिखाया जाएगा कि कोर्ट में केस की सुनवाई शुरू होने से पहले दादी सा पर कुछ लोग हमला कर देंगे। ये लोग वही होंगे जिनके मकान में आग लगाई गई है। हालांकि अरमान अपनी दादी सा को बचाकर कोर्ट के अंदर ले जाएगा। कोर्ट रूम में होगा भयंकर ड्रामा। सीरियल में जल्द ही कावेरी पोद्दार के केस की सुनवाई वाला दिन भी आने वाला है। शो में दिखाया जाएगा कि कोर्ट में काफ़ी सारा ड्रामा होने वाला है। अभीरा की जगह देव ये केस लड़ेगा और कावेरी पोद्दार को कटघरे में बुलाएगा, लेकिन अभीरा एक ट्विस्ट से गेम पलट देगी। दादी सा को बचाएगी अभीरा। शो में अभीरा नया ट्विस्ट लेकर आएगी। अभीरा कोर्ट में उस शख्स को उठाकर ले आएगी जिसकी वजह से कावेरी पोद्दार को आरोपी कहा जा रहा है। अभीरा ये सब अपने ससुर माधव की मदद से करेगी और कोर्ट को बताएगी कि ये शख्स उस डीलर का आदमी है, जिसके बाद कावेरी पोद्दार ये केस जीत जाएगी। दादी सा से माफ़ी मांगेगी अभीरा। Yeh रिश्ता क्या कहलाता है में आगे दिखाया जाएगा कि अभीरा अपने बॉस देव से काफ़ी तारीफ पाएगी, जिसके बाद वह दादी सा से माफ़ी मांगेगी और बोलेगी कि दादी सा को गलत समझकर बहुत गलत किया, लेकिन उसके सामने वे लोग थे जिनके घर जलाए गए थे। हालांकि दादी सा अभीरा से मुंह मोड़ लेगी। क्या अभीरा को खो देगा अरमान? अब शो में नया धमाका हो सकता है। कावेरी पोद्दार के केस की वजह से अरमान अभीरा को काफ़ी कुछ सुना चुका है। ऐसे में अब सवाल उठ रहा है कि क्या अभीरा अरमान को छोड़ देगी या अरमान अभीरा को खो देगा। ये आने वाले ट्विस्ट में देखने वाली बात होगी। वैसे इस स्टोरी पर आपका क्या कहना है, कमेंट कर हमें ज़रूर बताएं। बॉलीवुड और एंटरटेनमेंट की खबरों के लिए देखते रहिए ABV एंटरटेनमेंट।